आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप अपने व्हीकल के लिए ऑनलाइन NOC कैसे ले सकते हैं। अगर आप अपनी गाड़ी को सेल कर रहे हैं या फिर किसी आप दूसरे सिटी पर, किसी दूसरे स्टेट पर आप शिफ्ट हो रहे हैं, तब आपको NOC लेना जरूरी होता है। NOC लेकर ही आप किसी दूसरे स्टेट के लिए आप उसका रजिस्ट्रेशन चेंज करवा सकते हैं या फिर अपनी गाड़ी को सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर कुछ नॉमिनल चार्ज लगता है। उस नॉमिनल चार्ज को पेड करके आप किसी ब्रोकर के थ्रू आपको जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप नॉमिनल चार्ज पेड करके कैसे आप अपने व्हीकल के लिए NOC ले सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Super Tech में आपका स्वागत। चलिए शुरू करते हैं। गाड़ी की NOC online issue करवाने के लिए आपको परिवहन सेवा की ऑफिशियल साइट पर आना है। इस साइट का link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फिर डायरेक्ट आप सर्च कर सकते हैं parivahan.gov.in, तो आप इस साइट पर आ जाएंगे। यहाँ से आप अपना NOC issue करवा सकते हैं, यहीं से आप अपने व्हीकल का ट्रांसफ़र कर सकते हैं ऑनलाइन। तो यानी व्हीकल रिलेटेड सर्विस आप काफ़ी सारी कर सकते हैं। ऑनलाइन सर्विसेज के ऑप्शन में आप देखेंगे तो व्हीकल रिलेटेड सर्विस मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। जो भी आपका स्टेट रहेगा यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। उस स्टेट पर जितनी भी ऑनलाइन सर्विसेज रहेंगी व्हीकल रिलेटेड तो आपके सामने आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा vehicle registration number, vehicle authority, registration authority. तो यहाँ पर व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको अपना व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के यहाँ पर टर्म एक्सेप्ट करना है, प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर अगेन आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर चेक करेंगे तो ऑनलाइन सर्विसेज जितनी भी आपके स्टेट पर अवेलेबल है यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे आरसी कैंसिलेशन है, हाइपोथिकेशन है, आप अपना टैक्स ऑनलाइन पे कर सकते हैं, फिटनेस यहाँ पर सर्टिफिकेट आप रिन्यूअल करवा सकते हैं और रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल ऑनलाइन करवा सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें हैं, मोबाइल नंबर अपडेट करा सकते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन हैं जो आप यहाँ पर ऑनलाइन इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर NOC इशू करवाने के लिए आपको यहाँ पर सबसे ऊपर सर्विसेज का ऑप्शन दिखेगा। सर्विस में यहाँ पर आरसी रिलेटेड सर्विस में आप देखेंगे तो यहाँ पर application for NOC no objection certificate आपको मिल जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पर आपको नीचे भी ऑप्शन मिल जाता है application for no objection certificate, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहीं से आप NOC के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपका व्हीकल नंबर रहेगा और इस पर लास्ट 5 डिजिट आपको चेचिस नंबर डालना है। तो लास्ट 5 डिजिट चेचिस नंबर आप देखेंगे तो आपके आरसी कार्ड में प्रिंट रहता है। तो यहाँ पर लास्ट 5 डिजिट चेचिस नंबर डालेंगे, वेरीफाई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे, आपका डिटेल्स वेरीफाई होगा। यूजिंग मोबाइल OTP पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो आपके आरसी कार्ड पर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो मोबाइल नंबर डालेंगे, जनरेट OTP पर क्लिक करेंगे। जैसे आप जनरेट OTP पर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर OTP send किया जाएगा। उस OTP code यहाँ पर डाल के यहाँ पर आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑनर की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। ऑनर का फुल नेम, उसके फादर का नाम, engine number, purchase date, delivery date कब की है, व्हीकल का क्लास कौन सा है, कौन सा बॉडी टाइप है, और यहाँ पर कितना वेट है, इंजन की कैपेसिटी, सीटिंग कैपेसिटी, हर चीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। देख सकते हैं फिटनेस वैलिड कब तक है, रजिस्ट्रेशन डेट आपका कब है, व्हीकल का टाइप क्या है। इसके साथ ही इंश्योरेंस की डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। 2025 तक हमारा इंश्योरेंस यहाँ पर वैलिड है। उसके बाद आप यहाँ पर NOC details देख सकते हैं। NOC vehicle details यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर रीज़न आप क्यों चाहिए आपको NOC, जैसे यहाँ पर दो रीज़न से आप NOC ले सकते हैं। एक, आप जो है तो अपना रेजिडेंस आप चेंज कर रहे हैं, जैसे दूसरे सिटी पर आप शिफ्ट हो रहे हैं, उस केस में आप NOC ले सकते हैं। और दूसरा, अगर आप अपने गाड़ी को सोल्ड कर रहे हैं यानी बेच रहे हैं, तब की कंडीशन में भी आप यहाँ पर NOC ले सकते हैं। तो यहाँ पर NOC लेने के लिए जैसे हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हम दूसरे सिटी पर शिफ्ट हो रहे हैं, तो यहाँ पर हमने चेंज इन रेजिडेंस और यहाँ पर जो भी आपका रहेगा आप चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप स्टेट सेलेक्ट करेंगे, कौन सी स्टेट पर यहाँ पर आप सेल कर रहे हैं। जैसे हमने मध्य प्रदेश पर ही हम सेल कर रहे हैं तो यहाँ पर हमारा मध्य प्रदेश तो नहीं आ रहा है, MP। Sold the vehicle other registration authority, other registration authority पर आप सेल कर रहे हैं तो यहाँ पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका स्टेट रहेगा। उसके बाद अथॉरिटी टू, कौन सी अथॉरिटी है यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अथॉरिटी, यहाँ पर जैसे यहाँ पर हमारा बलरामपुर है तो यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं बलरामपुर कहाँ पे है, जिस स्टेट पर हम यहाँ पर ट्रांसफ़र NOC ले रहे हैं जिस सिटी के लिए। तो यहाँ पर सिटी आप यहाँ पर अपनी सेलेक्ट करेंगे, देखेंगे कहाँ पर आपकी सिटी का नाम है। तो यहाँ पर हम अपनी सिटी का नाम बैकुंठपुर, खंडवा, और उसके बाद नीचे आएंगे अंबिकापुर, जैसे अंबिकापुर RTO ये है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा NCRB clearance number, यहाँ पर ना रहेगा, इसको छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, देखिए इशू ऑफ NOC 200 charge लगेगा और यहाँ पर 63 रुपीज़ सर्विस चार्ज है, यानी 275 रुपीज़ आपका यहाँ पर चार्ज लगेगा NOC का। अगर आप NOC issue करवाते हैं तो 275 रुपीज़ आपका चार्ज लगता है। उसके बाद यहाँ पर आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर टोटल फीस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जिससे आप कंफर्म करेंगे। यहाँ पर पेमेंट गेटवे, यहाँ पर SBI ई पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप टर्म एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पर आप कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर पेमेंट करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर UPI, wallet, NEFT, internet banking, debit, credit card, बहुत सारे आपको मोड मिलेंगे। जिस भी मोड से आपको पेमेंट करना है उस मोड से पेमेंट कर सकते हैं, जैसे UPI है।
आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम UPI app scan करेंगे अपने UPI app से और यहाँ पर हम इस पेमेंट को डन कर देंगे। यहाँ पर जो पेमेंट रहेगा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट मध्य प्रदेश, आपका जो स्टेट रहेगा उसी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट वो आपका स्टेट रहेगा उसके आगे। तो यहाँ पर पेमेंट करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा वेट करेंगे। उसके बाद आपके सामने अपलोड डॉक्यूमेंट्स आ जाएगा। यहाँ पर आपको फॉर्म 28 डाउनलोड कर लेना है। फॉर्म 28 और प्रिंट रिसिप्ट दोनों डाउनलोड करके आपको सेव कर लेना है। फॉर्म 28 में आपको साइन करके और दोबारा उसे आपको अपलोड करना है। अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर उसके बाद क्लिक करेंगे, यहाँ टर्म एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए फॉर्म 28 आपको अपलोड करना है, चूज पर क्लिक करेंगे और जहाँ भी आपने फॉर्म 28 रखा है उसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप ओपन करेंगे। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर फाइल नेम बोल रहा है अल्फ़ाबेट डिजिट स्पेशल कैरेक्टर, यानी कि आपका केवल कैरेक्टर्स में होना चाहिए और स्पेस नहीं होना चाहिए। फॉर्म 28 सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको टर्म एक्सेप्ट करके यहाँ पर ओके कर देना है। तो आपका फॉर्म 28 यहाँ पर फाइल सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। इसी तरीके से आपको आईडी प्रूफ भी अपना अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और जहाँ भी आपने अपना आईडी प्रूफ रखा है उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, जहाँ भी आपने अपना आईडी प्रूफ रखा है उसको आधार कार्ड को आपको अपने अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चलिए हम देख लेते हैं कहाँ पे हमने रखा है। ये हमने रखा है, इसको हम यहाँ पर ओपन करेंगे। करने के बाद यहाँ पर अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद ओके कर देंगे तो हमारा ये डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड हो जाएगा। फॉर्म 35 है, चूज पर क्लिक करेंगे। जहाँ भी आपने फॉर्म 35 रखा है उसको यहाँ से अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चलिए हम देख लेते हैं फॉर्म 35 हमने कहाँ पे रखा है। यहाँ पर हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, नीचे आएंगे, ये फॉर्म 35 हमने रखा है। फॉर्म 35 भी अपलोड करने के बाद यहाँ पर अपलोड वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, तीनों फाइल यहाँ पर सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगी। उसके बाद प्रोसीड फर्दर वाले ऑप्शन पर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आपकी एप्लीकेशन बीच में कहीं रुक जाती है, मेरी एप्लीकेशन रुक गई है, डायरेक्ट अगर आप फाइनल सबमिट करेंगे तो कोई इशू नहीं है, आप फाइनल सबमिट कर लेंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको फाइनल सबमिट कर देना है। अगर आपकी एप्लीकेशन बीच में कहीं रुक जाती है तो यहाँ पर आप आएंगे स्टेटस में नो your application, यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर कैप्चा कोड डालेंगे और यहाँ पर आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो भी आपका एप्लीकेशन का स्टेटस रहता है आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर इशू ऑफ NOC में आप देख सकते हैं, please do final submit from reprint receipt form. आपको रीप्रिंट रिसिप्ट फॉर्म में ही आपको फाइनल सबमिट करना है, जिसके लिए यहाँ क्लिक here वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप एप्लीकेशन आप वाइज आप सर्च कर सकते हैं या फिर रिसिप्ट वाइज या फिर बैंक ट्रांजैक्शन वाइज। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट मैं एप्लीकेशन वाइज तो एप्लीकेशन नंबर सेलेक्ट करूँगा, एप्लीकेशन उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा आपको ऑनलाइन सर्विसेज RTO इंड। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा कोड डालना है और यहाँ पर शो डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपकी डिटेल्स शो हो जाएगी और यहीं से आप फाइनल सबमिट करके आप जो है तो अपना रिसिप्ट प्रिंट कर सकते हैं। उसके बाद आपको फाइनल सबमिट कर देना है। फाइनल सबमिट करने के बाद यहाँ पर आप अपना स्टेटस ट्रैक करेंगे। जैसे no objection certificate के लिए दोबारा अप्लाई करेंगे तो वेरीफाई डिटेल्स पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन नंबर है, आपने इसके लिए डायरेक्ट फाइनल सबमिट कर चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर यस करेंगे तो यहाँ पर चेक करेंगे कि आपका आप ऑलरेडी सबमिट हो चुका है NOC के लिए। अब यहाँ पर आपको कॉन्टेक्ट करना है, जो भी आपका DTO या फिर RTO रहता है वहाँ पर आपको विजिट करना है, अपनी ओरिजिनल RC लेके जानी है, अपना जो भी आपने प्रिंट रिसिप्ट निकला है रिसिप्ट लेके जाना है, फॉर्म 28 लेके जाना है, फॉर्म 35 लेके जाना है और इसके साथ ही अपना एक आधार कार्ड लेके जाना है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेके आपको विजिट करना है और आपको अपना RC card के साथ ये डॉक्यूमेंट सबमिट कर देना है और उसके बाद आप NOC ले सकते हैं। NOC लेने के बाद कहीं भी आप दोबारा आप किसी को सेल कर रहे हैं तो आप सेल कर सकते हैं। फिर आप दूसरे जगह के RTO के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दूसरे जगह के RTO में भी आप अपना vehicle transfer कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप NOC के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं। Nilesh094। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।